चॉपिक पर पहुचने जा रहे हैं, जैसे आपने देखा, पहले पर लिखा हुआ है कि सनातन धर्म को गाली देने वाले उद्धे नधी के मुद्धे पर चुप क्यों है राहुल नितीश, मलब उसे जोर शोर बात चल रही है, वहीं अंदर एक पन्ने पर दिया हुआ है, को हर किसी को अपनी बात रखने का हक है, कोई भी अपनी बात को कह सकता है, उद्धे नितीश के बयान पर कांग्रेस की सफाई, हर राजनितिक दल को विचार रखने की आजादी, बोला है, पहले पन्ने पर विरोध है, और दूसरे पन्ने पर उन्होंने अपना पक्ष रख की आउशकता है, तो अब सवाल ये है, कि जो मैंने तुम्हें सिखाया, आज चुकि हम एक और हिस्से में इंटर करेंगे, इश्यू के बारे में, जो हम मुद्दे की बात कर रहे थे, तो मुद्दे में एक वर्ड आएगा, और वो है conflict, ये आपको बहुत परिशान करेगा, तुम्हारे marks खा जाएगा ये, अगर तुमने neutral approach generate नहीं किया तो, तो मैंने एक चीज़ आपको और सिखाई, कि आपके लिए ना कोई चीज़ सही है, और ना कोई चीज़ गलत, ये syllabus से जादा important है, क्योंकि सवाल है कि अगर आपका हम मैं ध्रश्टिकोन डबलब नहीं कर प ले रहा हूँ कि कैसे UPSC का syllabus, मैंने का भानुमती का पिटा रहा है, जब तक तुम इसका ढखकन खोल नी रहे हो, तब तक ये हलका खलका दिख रहा है, कितना चोटा सा लिखा था, GS Paper 1, Indian Society, Social Issues, खतम था, कितना चोटा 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 लग रहा था, अब आओ जाओ अंदर, अब एक छोटा सा एक्जामपल लेता हूँ, मुरा बड़ा फेवरिट सा एक्जामपल ही, एक डैम है, बांध, एक बांध बनना है, ठीक है, डैम, तो डैम जब बनता है, तो डैम के दो साइड है, एक साइड को मैंने बोला A, और एक साइड को मैंने B, मुद्दों में निर लेना होता है Decisions क्यों होते हैं? Decisions के लिए होते हैं भई चलो Decisions ले रहे हैं ठीक है हमें लेना है? Decisions क्या होते हैं? अब देखो ये एक डैम है ठीक इस डैम में ये डैम बन जाएगा तो यहां से Irrigation होगा, सीचाई होगी यहां से Hydro Electricity यानि बिजली बनेगी, पन बिजली जिसे बोलते हैं, तो Hydro Electricity पन बिजली मिन लेगी? यहां से Irrigation सीचाई होगी ठीक है, Irrigation होगा कुल मिलाकत, बड़े फायदे हैं इसे बिजली बनेगी, सीचाई होगी Irrigation होगा तो यह साइट भी लेकिन इस डैम को बनाने के लिए नदियों का पानी रोकना पड़ेगा डैम का क्या काम होता है? नदी को पानी को रोक देना तो उससे क्या होगा? एक जलाशे बनेगा है, Reservoir These are known as Reservoir तो पहाडों के बीच में डैम ऐसे बना दिया जाता है, और Reservoir पानी भर देता है इसको जलाशे बोलते है अब जब इसमें पानी भरेगा बहुत ध्यान से सुनना, सब लोग बहुत ध्यान से इसको विजुलाइज करो, तुम हो अब मैं तुम से बता रहा हूँ कि क्यों मुश्किल होता है एक attitude डबलब करना, और teacher को अपने student का attitude सबसे पहले डबलब कराना सिखाना चाहिए, subject में सीधे घुसा देते हैं, उब जैसे खेत में कोई छोड़ दो छुट्टा सांड उसी तरह तुम जाके खेत तबाह कर आओगे attitude डबलब करना बड़ा मुश्किल, अब जड़ा धेको ध्यान से क्या है यह reservoir water भर जाएगा अब मेरी ही class में दो लोगों को मैं ले लेता हूँ कौन बोलना चाहेगा, कौन बात करना चाहेगा मुझसे चलो, दो लोग हमारे student है आपका घर जो है साहब बच्पन यहां से बीता है आपकी संस्क्रती, आपकी बोली, भाषा यहां से जुड़ी हुई है अगर यह dam बना तो इस reservoir के पानी में आपका पूरा गाउड डूबना तय है आपको यहां से जाना पड़ेगा आपको यहां से विस्थापित होना पड़ेगा अपनी जमीन, अपनी यादें अपने जगह, परिवेश, माहौल सब कुछ आपको छोड़ना पड़ेगा आप बताइए सर और आप इस तरफ है irrigation होगा खेतों में लहलाती फसले होंगी सीचाई की वेवस्ता होगी, बिजली बनेगी साब आपके इसाब से यह डैम बनना चाहिए की नहीं बनना चाहिए logical जवाब देना जो true है आपके इसाब से डैम बनना चाहिए की नहीं बनना चाहिए, बहुत दिन से आपके खेत में पानी नहीं आ रहा था, बाल का पानी बरबाद कर दे रहा था, रुख जाएगा, विजली बनेगी, आपके अस्पतालों को विजली चली जाएगी, फायदे हैं, बनना चाहिए, मैडम आपके इसाब से ये डैम बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, आपके पूरे परिवार को जादे, खेत, खलियान, जंगल, सब डूब जाएगा, और हम सभी अपने परिवेश से जुड़े हुए लोग हैं, हुमन को ये लोन नहीं है, बताइए, आपका घर अगर बी साइड में है, तो डैम बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, आप, आपके पीछे कोई भी जव करने पुता रहाते हैं, प्रैक्टिकल जवाब दो, प्रैक्टिकल मतब किया रहा हूँ, आपके साइड आप, फील नहीं कर रहे हो का बी पे हो, आज कोई आ रहा है, दर्वाजा खटखटा रहा है, बोले कि आपको अपना मकान खाली करना पड़ेगा, क्योंकि पानी भरने आपका खेट छोड़ना है, और आप एक क्लाइमेटिक सिस्टम पर रहते हो, अच्छी क्लाइमेट, कोई करा दूर कहीं जाकर एक बंजर जमीन आपको दी जाएगी, वहाँ आप बसाए जाओगे, जहांकि ना बोली आपको पता है, ना भाशा पता है, ना खान-पान, ना परिवेश कुछ नहीं पता है, जाओगे, डैम बनना चाहिए आप कहीं साब से, हाँ आप बताएं, फिर वही बाद हो, तुम भी की तरफ हो ही नहीं, तुमेंसे किसी की संपति साथकार ने लिए है, नहीं लिए है, आप, कहता है आप आप वहाँ नहीं हो, पहाड़ी आज इता हुआ recycling में समगायाता हुआ नवो नधी ऐख्यामपल दिया था एक बहुत दिन से तुम घंगा-माई-गंगामाही कर रहे थे, एक दिन घंगा-माही नЕ वही निजका हुआ, अमिली लो, पहाड़ी आदमी नधी तलहटी में नही रहता है, पहारी आदमी पारी चरताह इन्हें पता है, बिहेव कैसा है, यह हमें नहीं पता, हम अपने आपको so-called progressive लोग कहते हैं, हमें नहीं पता कि एक पेंड काटने से क्या नुक्सान होगा, उस पहरी आजमी को पता है कि यह पेंड कितना important है उसके लिए तो कल चिपको अंदुलन का example लिया था, इसका मतलब तुम सारे के सारे class को लिख नहीं रहे हो तो अब तुम थोड़ी दे के लिए practical कोई मुझे जवाब दो कि तुम B-side में हो तुम्हारे पुर्खों के मकान है, बनने दोगे क्योंकि इस देश में उठा के देख लो चाहे कावेरी जल्विवाद हो, चाहे दुनिया भर में कोई भी डैम की बात हुई हो, जहाँ पर बड़ी आबादी रह रही है हर बांद के पीछे विरोध हुआ है यह सचा है, यह समाज है ना क्योंकि एक तरफ सरकार के रही से बड़े फाइदे हैं मैं आज जाके नेट पर साच करना, ओल्ड टेहरी जब टेहरी बांद बनाया गया था तो एक बड़ी खुबसूरत सी जगर थी बड़ा खुबसूरत सी कल्चर थी, ओल्ड टेहरी, पुरानी टेहरी बड़ा वहां अच्छा हत्करगा उद्योग था